एवरीवन, आज की वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया है कि अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ रहे हैं, टूट रहे हैं, तो आपको अपने बालों पर कौन सा शैम्पू यूज़ करना चाहिए। अगर आप अपने बालों को रॉकेट स्पीड की तरह लंबा करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है। आज की वीडियो फैंटास्टिक वीडियो है।
हे गाइस, मेरे चैनल jeewan beauty tips में आप सभी का दिल से welcome करती हूँ। आज की वीडियो फैंटास्टिक वीडियो है। आज मैंने आपके साथ शेयर किया है कि आपको नारियल तेल, काॅफी और शैंपू में कौन सी चीज ऐसी ऐड करके लगानी है जिससे कि आपके बाल पहली बार में ही इतने ज्यादा स्मूथ, सॉफ्ट और सिल्की आपको नजर आने वाले हैं। गाइस, मैंने इस रेमेडी को अपने बालों पर ट्राई किया है, अभी अभी इसे यूज किया है, हेयर वॉश किए हैं। हेयर वॉश करने के बाद कुछ भी इस पे अप्लाई नहीं किया है, कोई सीरम, कोई ऑयल। आप देख सकते हैं कि मेरे बालों में कितनी अच्छी शाइन आई है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बालों में भी इसी तरह की शाइन आए, गाइस अमेजिंग रिजल्ट आपको मिलेगा। मैं बिल्कुल क्लोज से आपको दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं कि कितने ज्यादा सॉफ्ट एंड सिल्की आपके बाल होने वाले हैं। आपको जब भी शैम्पू करना है इसी तरीके से अपने बालों पर शैम्पू कीजिए, आपको इसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं तो मेरे चैनल jeevan beauty tips को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। पास में छोटा सा बेल बटन होगा, इसे जरूर क्लिक कर लेना ताकि आप मेरी हर आने वाली वीडियो को वॉच कर पाएं। गाइस, आप हमेशा बोलते हो कि दी कोई इजी और सिंपल सी रेमेडी हमारे साथ शेयर कीजिए जिससे कि हमारे सफेद बाल भी काले हो जाएं। तो वही रेमेडी आज मैंने आपके साथ शेयर की है। इसे बनाकर अपने बालों पर अप्लाई कीजिए और अपना फीडबैक नीचे कमेंट बॉक्स में मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। छोटी सी वीडियो है, वीडियो को फुल वॉच कीजिए, तभी आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिलेगी और रिजल्ट भी हंड्रेड परसेंट मिलेगा।
इस सोल्यूशन को बनाने के लिए आपको लेना है एक बाउल। अब आपको इसमें ऐड करना है जी कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल कितना ऐड करना है, ना ही आपको एक चम्मच इसमें ऐड करना है, ना ही आधा चम्मच। आपको सिर्फ और सिर्फ दो से तीन बूंदें ही कोकोनट ऑयल की इसमें ऐड करनी है। कोकोनट ऑयल हम इसलिए ऐड कर रहे हैं कि जिनके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई, फ्रीजी, डैमेज रहते हैं, इसको ऐड करने से उनके बाल ड्राई, फ्रीजी नहीं होंगे। जैसे कि मैंने बताया, सिर्फ और सिर्फ दो से तीन बूंदें ही ऐड करनी है। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे जी कपूर, जो हम पूजा के लिए यूज़ करते हैं। आपको एक कपूर की गोली इसमें ऐड करनी है। कपूर ऐड करने से आपके बालों में जितनी भी डैंड्रफ है, जैसे कि समर सीजन चल रहा है, कोई फोड़ा, फिंसी, इचिंग है, वो बिल्कुल दूर हो जाएगी। आपको एक गोली कपूर की इसमें ऐड करनी है, जो बहुत ही आसानी से आपके हाथ से ही क्रश हो जाएगी। आपको हाथ से तोड़कर उसको अच्छी तरह से क्रश कर कर इस बाउल में ऐड कर देनी है। गाइस, ये जो हम सोल्यूशन बना रहे हैं, ये सोल्यूशन किसी मेडिसिन से कम नहीं है। ये आपके बालों पर किसी दवाई की तरह काम करेगा। जिनके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई हैं, फ्रीजी हैं, बहुत ही ज़्यादा हेयर फॉल होता है, उनको ये अपने बालों पर ज़रूर लगाना चाहिए। आप जब भी शैम्पू यूज़ करते हैं अपने बालों पर, बिल्कुल इसी तरह से शैम्पू को यूज़ कीजिए।
आपका एक भी बाल नहीं गिरेगा। अगर आप गंजेपन के शिकार हो रहे हैं तो आप तब इसे हंड्रेड परसेंट यूज़ कीजिए। आपके बालों जो आप गंजेपन का शिकार हो रहे हैं, आपके दोबारा से रीग्रो होना स्टार्ट हो जाएगा। इस तरह शैम्पू करने से आपके नए बाल उगना स्टार्ट हो जाएंगे। तो नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है जी एक चम्मच भरकर coffee पाउडर। coffee पाउडर आपके बालों को इन्हेंस करेगा, आपके बालों में बहुत ही अच्छा सा कलर लेके आएगा। जिनके वाइट हेयर्स हैं अगर वो भी इस तरह से शैम्पू करते हैं तो उनके बाल धीरे धीरे डार्क ब्राउन में कन्वर्ट हो जाएंगे। जैसे कि आपको शैम्पू करना है तब इस ऐसा ही सोल्यूशन बनाकर अपने बालों पर लगा के देखिए, आपके बालों पर मैजिक होने वाला है। अब आपको क्या करना है जी, आपको लेना है एक से दो चम्मच अपना कोई भी फेवरेट शैम्पू। जैसे मैं यहाँ पर पैंटीन यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी अपना फेवरेट शैम्पू यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके बालों पर सूट करता है। तो अब आपको इसको अच्छी तरह से इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद आप देखिएगा कितना प्यारा सोल्यूशन बनकर हमारा रेडी हुआ है। अगर आप इस तरह से शैम्पू करके देखेंगे तो आपके बालों में जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो बिल्कुल दूर हो जाएंगी। गाइस, कुछ व्यूअर्स का ये कमेंट होता है कि दी ये वाली रेमेडी हम अपने घर पर जो छोटे बच्चे हैं उनके बालों पर यूज़ कर सकते हैं, तो डियर आप इसे छोटे बच्चों के बालों पर भी यूज़ कर सकते हैं। जो 10 साल से बड़े बच्चे हैं उनके बालों पर आप डेफिनेटली इसे ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। 10 साल से छोटे बच्चे के बालों पर आपको इसे यूज़ नहीं करना है। जो भी मैं होम रेमेडी आपके साथ शेयर करती हूँ, साथ ही साथ ये भी बता देती हूँ कि आपको इसे अपने बच्चों के फेस पर या हेयर्स पर इसे यूज़ करना चाहिए या फिर नहीं। आप इस रेमेडी को बेफिक्र होकर बच्चों के बालों पर लगा सकते हैं। तो इस तरह सोल्यूशन बनकर हमारा रेडी हो चुका है। अब आपको मैं इसे लगाकर दिखाऊंगी कि आपको किस तरह से इसे अपने बालों पर लगाना है। जैसे कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बताया है कि अगर आप रॉकेट स्पीड की तरह चाहते हैं कि आपके बालों की लेंथ बढ़े, जिनके बाल लंबे नहीं हो रहे हैं वो परेशान हैं, वो भी इस तरह से शैम्पू करके देखें, आपके बालों की लेंथ भी बहुत ही जल्दी बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी। अब आपको जब भी अपने बालों पर शैम्पू करना है सबसे पहले इस तरह सोल्यूशन तैयार कर लीजिए। और अब आपको पहले सबसे पहले प्लेन वाटर से अपने बालों को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। बालों में जितनी भी धूल मिट्टी पोल्यूशन गंदगी है वो बिल्कुल रिमूव हो जाए। उसके बाद आपको थोड़ा-थोड़ा इसको इस सोल्यूशन को अपने बालों पर डालना है और हल्के हाथों से दो से तीन मिनट अच्छी तरह से मसाज करनी है, ताकि जो हमने जो भी इसमें चीज़ें ऐड की हैं जैसे कोकोनट ऑयल, कपूर, coffee पाउडर, शैम्पू, इन सभी चीज़ों का बेनिफिट आपके बालों को अच्छी तरह से मिल पाए।
फ्रेंड्स, आप शैम्पू तो यूज़ करते ही हैं, बट एक बार इस तरीके से करके देखिए, आपके बालों पर कमाल धमाल होने वाला है। आपके बालों पर अलग सी एक शाइन आएगी, आपके बालों में अलग सी एक चमक आएगी। जिनके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई फ्रीजी रहते हैं वो भी एक बार इस तरह से शैम्पू करके ज़रूर देखिए। कुछ व्यूवर्स ये कमेंट कर कर पूछते हैं कि दी हमारे बालों के लिए सबसे बेस्ट शैम्पू कौन सा है, तो डियर आप अपने हेयर की स्कैल्प के अकॉर्डिंग ही शैम्पू चूज़ कीजिए कि आपके हेयर की स्कैल्प ड्राई है या फिर ऑयली। और जब भी आपको अपने बालों पर शैम्पू करना है, इन चीज़ों को ज़रूर अपने शैम्पू में ऐड कर कर आप इस तरह से सोल्यूशन तैयार कर कर ही अपने बालों पर शैम्पू कीजिए। डायरेक्टली आप कभी भी बालों पर शैम्पू यूज़ मत कीजिए। तो आपको वीक में सिर्फ और सिर्फ तीन बार ही शैम्पू यूज़ करना है, इससे ज़्यादा बालों पर शैम्पू यूज़ नहीं करना है।
आई होप गाइस कि आज की वीडियो आपको काफी यूजफुल लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। नीचे लाइक का बटन है, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। अगर आपने अभी तक भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नीचे जो आप रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देख रहे हैं उसे क्लिक कीजिए और ग्रे में कन्वर्ट कर दीजिए। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, अगर कोई भी क्वेरीज है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको जरूर दूंगी। तो गाइस मिलते हैं मेरी नई और नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक आप अपना प्यार और सपोर्ट मेरे चैनल पर इसी तरह बना के रखिए। Thanks for watching, take care, bye bye.
अगर आपको हेयर से रिलेटेड किसी भी तरह की कोई और प्रॉब्लम है, जैसे कि वाइट हेयर्स की प्रॉब्लम, ग्रे हेयर्स की प्रॉब्लम, कौन सा शैम्पू यूज़ करें, हेयर ऑयलिंग कैसे करनी चाहिए, बालों पर कौन सा पैक लगाएं, तो आप स्क्रीन पर ऊपर वीडियोस देख रहे हैं, आप इन वीडियोस को ज़रूर वॉच कीजिए। अगर आपने अभी तक भी मेरे चैनल पर विजिट नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल पर विजिट कीजिए। वहाँ पर आपको बहुत सारी होम रेमेडीज़ देखने को मिलेंगी जो कि आपके बालों पर और चेहरे पर हंड्रेड परसेंट नेचुरल वर्क करती हैं। और सभी गाइस जब भी आप कमेंट कर कर बोलते हो कि दी इस रेमेडी को यूज़ कर कर हमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिला है, तो गाइस मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है। तो आप इन वीडियोस को ज़रूर वॉच कीजिएगा।